हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इस आई पे जाके मेरे previous group theory, linear algebra, complex, modern सभी के टाइप के वीडियोस मैंने यहाँ पे अपलोड कर रखे हैं, सभी सब्जेक्ट पे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। तो इसमें आप लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें मैं आज आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ कि ग्रुप का ऑर्डर सिक्स और सेवन है तो उसका बिहेवियर कैसा होगा, कितने यहाँ पे उसके सब ग्रुप्स होंगे, कितने नॉर्मल सब ग्रुप होंगे, मतलब सिंपल होगा कि नहीं होगा, उसके सेंटर में कितने एलिमेंट जाएंगे, एंड then उसकी क्लास इक्वेशन क्या होगी, ये सब मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। इससे पहले मैं एक से पांच तक के ऑर्डर के ग्रुप के बारे में डिस्कस कर चुका हूं, तो वो आप आईडी पे जाके देख लीजिए। सुनिए, एनालिसिस बहुत हेल्पफुल है। अगर आप IIT JAM या GATE या CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं तो अगर आप ये देखते हैं तो आपको बहुत कुछ कंसेप्ट समझ में आते हैं, राइट। तो सुन प्रीवियस देख लीजिए, उसके बाद ये आप समझेंगे तो बहुत अच्छा समझ में आएगा। सो सुन देखिए, ऑर्डर ऑफ सिक्स के बारे में तो मैं आपको बता दूं कि पांच तक के ऑर्डर के जितने भी ग्रुप्स होते हैं वो सब अबिलियन होते हैं। सुनिए, सिक्स ऑर्डर का पहला नॉन अबिलियन ग्रुप होता है और हर ऑर्डर के ग्रुप जो होते हैं वो साइक्लिक भी होते हैं और नॉन साइक्लिक भी होते हैं, अबिलियन भी होते हैं, नॉन अबिलियन भी होते हैं, राइट। तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा ग्रुप यहां पे साइक्लिक होगा, कौन सा अबिलियन होगा, कौन सा नॉन अबिलियन होगा। ये सब हमें आपको सामने वन बाय वन बताऊंगा, एक से लेके बीस तक के जितने भी ग्रुप्स है उसके बारे में। एक से पांच ऑलरेडी बता चुका हूं, IT पे जाके देख लो। छह और सात इसमें बता रहा हूं, आगे आपको और भी वीडियोस मिलने वाले हैं। सो सुन देखिए यहाँ पे ऑर्डर सिक्स के बारे में, तो ऑर्डर सिक्स के बारे में हमारे पास यहाँ पे दो टाइप के ग्रुप्स होते हैं, राइट। एक तो होता है जेड सिक्स का टाइप का, राइट, है ना, जो कि साइक्लिक होता है और अबिलियन भी होता है, और एक होता है हमारे पास एस थ्री या फिर डी थ्री टाइप का। सुन, ये जो ग्रुप होता है ये हमारे पास क्या होता है, नॉन अबिलियन ग्रुप होता है। ऑब्वियसली नॉन अबिलियन है तो साइक्लिक तो होगा नहीं है ना, नॉन साइक्लिक भी होता है, क्लियर है। तो मैं अभी आपके सामने डिस्कस करूंगा कि जो इस टाइप के सिक्स ऑर्डर के ग्रुप होते हैं उसका बिहेवियर कैसा होता है, फिर मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। सो सुन देखिए जेड सिक्स के बारे में। सो सुन, जो Z6 होता है उसका ऑर्डर सिक्स होता है, सुनिए साइक्लिक होता है। मैं बता दूं Z6, Z7, Z8, Z9, Z100, Z एक लाख, ये जितने भी होते हैं सब साइक्लिक होते हैं, राइट। इसमें ये एडिशन मॉडलों में हमारे पास ग्रुप बनाते हैं। इसमें zero one two three four five element होगा और इसके हर ऑर्डर, हर एलिमेंट का ऑर्डर हम देख सकते हैं। जीरो आइडेंटिटी एलिमेंट इसका ऑर्डर वन होगा, वन का ऑर्डर हमारे पास सिक्स होगा। अगर आपको ऑर्डर के बारे में कुछ प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे IT पे जाके ऑर्डर ऑफ ग्रुप के बारे में भी आप देख सकते हैं। मैंने सब कुछ बता रखा है मॉडुलो के अंदर कि मॉडुलो के जो ग्रुप्स होते हैं उसका बिहेवियर कैसा होता है और कैसे हम ऑर्डर ऑफ एलिमेंट निकालते हैं। तो यहाँ पे इसके ऑर्डर जो है वन का ऑर्डर सिक्स होता है, टू का ऑर्डर थ्री है, थ्री का ऑर्डर टू है। जैसे मान लीजिए थ्री का ऑर्डर टू कैसे, आप बोलोगे सर थ्री का ऑर्डर टू कैसे आ रहा, तो यार कुछ नहीं करना, आपको थ्री को थ्री को उतने टाइम ऐड करना जिससे कि अब जीरो बन जाए, राइट। तो ये सिक्स मॉडल हो तो आप देख रहे हो थ्री और थ्री सिक्स होगा और सिक्स मॉडलों की वजह से इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इसका जो ऑर्डर ऑफ थ्री होगा हमारे पास वो क्या होगा, टू होगा। इस तरह से हम समझ सकते हैं, राइट। इसी टाइप से हमारे पास फोर का ऑर्डर थ्री होता है और फाइव का ऑर्डर सिक्स होता है।
वो एलिमेंट जिसका ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर के बराबर होता है स्टूडेंट, वो उसके जनरेटर होते हैं। तो स्टूडेंट वन एंड फाइव यहाँ पे क्या होगा, इसका जनरेटर होता है। और जो जनरेटर होते हैं वो एक दूसरे के इनवर्स भी होते हैं, मतलब वन का इनवर्स फाइव होगा, फाइव का इनवर्स वन होगा। So there there are two element of order three, there is a one element of order two, there is a two element of order six. ये तो आपको यहां से देखने की समझ में आ रहा होगा। और सुनिए साइक्लिक ग्रुप है, इसके जनरेटर जो होगा वो वन एंड फाइव होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं। तो सुन जो जी वन है मतलब जेड सिक्स है, उसके टू जनरेटर्स होते हैं, इसके फोर सब ग्रुप्स होते हैं। फोर सब ग्रुप कौन सा होता है, एक तो आइडेंटिटी होगा, एक खुद जेड सिक्स होगा, एक वो एलिमेंट। देखो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर किसी भी हमें मान लीजिए अगर आपके पास Z6 है और आपको इसके सब ग्रुप पता करने कौन कौन से ऑर्डर के सब ग्रुप होंगे, तो एक तो वन इसको डिवाइड करता है, स्टूडेंट टू इसको डिवाइड करता है, थ्री इसको डिवाइड करता है और सिक्स इसको डिवाइड करता है। तो जो जो इसको डिवाइड करता है उतने ऑर्डर के सब ग्रुप होते हैं, राइट। तो वन ऑर्डर का सब ग्रुप होगा, टू ऑर्डर का सब ग्रुप होगा, थ्री ऑर्डर का सब ग्रुप होगा और सिक्स ऑर्डर का सब ग्रुप होगा। तो हम जानते हैं ये दोनों तो हमारे पास इंप्रॉपर सब ग्रुप होते हैं और ये दोनों जो होते हैं ये हमारे पास क्या होते हैं, प्रॉपर सब ग्रुप होते हैं। तो यहाँ पे चार हमारे पास क्या होंगे, सब ग्रुप होंगे। G one have two proper normal sub group, ये दोनों जो होते हैं ये हमारे पास क्या होते हैं, नॉर्मल सब ग्रुप होते हैं, क्योंकि Z6 जो होता है वो हमारे पास साइक्लिक है और साइक्लिक ग्रुप के जितने भी सब ग्रुप्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, नॉर्मल होते हैं, राइट। तो ये दोनों नॉर्मल भी होगा और ये एक्चुअली यूनिक होते हैं, तो यूनिक भी होते हैं वो नॉर्मल होते हैं, राइट। इसका मतलब ये होगा कि G1 जो होगा वो नॉट सिंपल ग्रुप होगा, क्योंकि सिंपल की परिभाषा ये होती है कि अगर कोई भी आ, कोई भी ग्रुप के पास यहाँ पे प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप नहीं होते हैं तो वो सिंपल होता है, पर यहाँ पे प्रॉपर हो रहे हैं इसलिए सिंपल नहीं होगा। इसमें सेंटर में क्या होगा, पूरा का पूरा ग्रुप चला जाएगा, क्योंकि ये अबिलियन ग्रुप है, ऑब्वियसली साइक्लिक है तो अबिलियन होगा ही, और कोई भी अगर ग्रुप अबिलियन है तो वो सेंटर पूरा का पूरा उसके ग्रुप के बराबर होता है। इसमें इसका जो ऑटोमॉर्फिज्म होगा वो you six के बराबर होता है, मतलब यूएन ग्रुप है ना, वो इसके बराबर होता है। इसमें जो क्लास इक्वेशन होती है, चूंकि ये ग्रुप अबिलियन है तो इसकी जो क्लास इक्वेशन में क्या होगा, हर एलिमेंट सेंटर में जाएगा इसका, तो यहाँ पे one plus one plus one plus इसकी क्या हो जाएगी, क्लास इक्वेशन हो जाएगी, राइट। अब बात करेंगे इसमें यहाँ पे जो दूसरा टाइप का ग्रुप था D3 और S3, दोनों एक एक ही होते हैं, क्योंकि D3 और S3 एक दूसरे के क्या होते हैं, आइसोमॉर्फिक होते हैं। तो अगर हम D3 के बारे में जो बात करें, इस अल्टीमेटली वो S3 के जैसा ही है, राइट, वो वो S3 ही है, एक तरह से यूं समझ सकते हो आप। अब बात करेंगे स्टूडेंट dihedral group के बारे में, और dihedral group के बारे में बात करें तो हम जानते हैं इसके ग्रुप के जो एलिमेंट होते हैं वो इस टाइप के होते हैं। अगर हम S3 के बारे में बात करें तो S3 को भी समझ सकते हैं। अगर मैं आपके सामने बोलूँ कि S3, तो S3 में यहाँ पे आइडेंटिटी हो जाएगा, फिर ये वन टू हो जाएगा, राइट, फिर हम जानते हैं यहाँ पे वन थ्री होगा, फिर हम जानते हैं वन टू थ्री होगा, फिर ये हमारे पास होगा वन टू थ्री, फिर हम जानते हैं वन थ्री टू, है ना। तो ये हमारे पास क्या होते हैं, इसके एलिमेंट होते हैं, राइट। इस टाइप से डी थ्री में हमारे पास ऐसे एलिमेंट होते हैं, राइट, जहां पर A A square is equal to identity, A B A B square, B and B square, यहाँ पे रोटेशन एंड रिफ्लेक्शन होते हैं, क्लियर है। इसमें यहाँ पे बात करें डी थ्री के बारे में तो जो डी थ्री होता है ये हमेशा नॉन अबिलियन ग्रुप होता है, है ना, और इवन एस थ्री भी नॉन अबिलियन ही होता है। There is a three element of order two, मैंने अभी आपके सामने बताया था यहाँ पे तीन एलिमेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं, ऑर्डर टू होते हैं। कौन कौन से थ्री एलिमेंट होते हैं ऑर्डर टू, जिन जो भी हमारे पास यहाँ पे क्या होता है सुन रिफ्लेक्शंस होते हैं। सुन जो रिफ्लेक्शंस होते हैं A A B and A B square, सुन ये सभी क्या होता है हमारे पास ऑर्डर टू होता है ना। ये सुन ये भी हमारे पास ऑर्डर टू होता है, ये भी ऑर्डर टू होता है, ये भी ऑर्डर टू होता है, और ये जो रोटेशन होते हैं ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है सुन थ्री ऑर्डर के होते हैं, क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। So there is a three element of order two, right, and there is a two element of order three, मैंने आपको बताया यहाँ पे इस टाइप से होते हैं, क्लियर है। G two have टोटल सिक्स सब ग्रुप। सुनिए यहाँ पे सिक्स सब ग्रुप होते हैं, ध्यान दीजिए क्या सिक्स सब ग्रुप होते हैं यहाँ पे। एक तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या होगा, आइडेंटिटी एलिमेंट के साथ बनेगा, एक पूरा का पूरा हमारे पास डी थ्री हो जाएगा। फिर ये जो हमारे पास टू ऑर्डर के एलिमेंट है इसके साथ आइडेंटिटी आ जाए तो वो हमारे पास अलग अलग सब ग्रुप बनाएगा। जैसे मैं आपके सामने बताना चाहता हूँ, इसमें आइडेंटिटी ए आ जाए, फिर हमारे पास आइडेंटिटी ए बी आ जाए, फिर हमारे पास आइडेंटिटी ए बी स्क्वायर आ जाए, राइट, है ना, ये आएगा। फिर एक ग्रुप हमारे पास बनेगा identity B and B square, है ना। तो ये हमारे पास, ये हमारे पास चार तो ये होते हैं मतलब प्रॉपर, और एक हमारे पास आइडेंटिटी हो जाएगा और एक हमारे पास डी थ्री खुद का खुद है, राइट। तो ये हमारे पास टोटल कितने होते हैं सुनिए यहाँ पे सिक्स सब ग्रुप होते हैं। और ये जो सब ग्रुप होता है सुनिए जेड थ्री के आइसोमॉर्फिक होता है, और सुनिए ये जो जेड थ्री होता है ये डी थ्री का नॉर्मल सब ग्रुप होता है, इसलिए यहाँ पे जो डी थ्री होता है वो सिंपल नहीं होता है, राइट। तो हम यहाँ पे समझ सकते हैं। सुनिए मैंने बताई दिया आपको ग्रुप के बारे में कि कौन कौन से ग्रुप के क्या क्या ऑर्डर्स होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। सुनिए यहाँ पे इसका एक नॉर्मल सब ग्रुप होता है, है ना, जो हमारे पास आ, मैंने बताया था अभी कि जेड थ्री का आइसोमॉर्फिक होता है आइडेंटिटी बी और बी स्क्वायर, है ना। तो G two have a proper normal sub group, so G one is a not simple. और इसके सेंटर में हमारे पास सिर्फ एक एलिमेंट जाता है, वो की आइडेंटिटी होता है, राइट। एंड स्टूडेंट इसकी जो क्लास इक्वेशन होती है इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं सिक्स is equal to one, क्योंकि ये सेंटर में जा रहा है। स्टूडेंट यहाँ पे जितने भी टू ऑर्डर के एलिमेंट होते हैं वो सेम क्लास में जाते हैं, और हम जानते हैं टू ऑर्डर के एलिमेंट यहाँ पे थ्री होते हैं, इसलिए थ्री हो जाएगा। और थ्री ऑर्डर के जो एलिमेंट होते हैं वो सेम क्लास में जाते हैं, इसलिए यहाँ पे ये टू हो जाएगा। तो इसकी जो क्लास इक्वेशन होती है वो one plus three plus two होती है। सो स्टूडेंट ये पूरा का पूरा जो एनालिसिस है ये सिक्स ऑर्डर के बारे में। अब बात करेंगे सेवन ऑर्डर के ग्रुप के बारे में कि वो किस टाइप का बिहेवियर करता है। सो स्टूडेंट मैं बताना चाहता हूं कि जो सेवन ऑर्डर है ये प्राइम ऑर्डर है, और प्राइम ऑर्डर का जो ग्रुप होता है वो हमेशा साइक्लिक होता है और अबिलियन भी होता है। तो ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जिनका ऑर्डर प्राइम है वो एक जैसा ही व्यवहार करेगा, चाहे आप जेड फाइव की बात कर दें, चाहे जेड टू की बात कर लें, चाहे जेड थ्री की बात कर लें, चाहे आप जेड सेवन की बात कर लें, राइट। तो जो भी प्राइम ऑर्डर का ग्रुप होता है उसका बिहेवियर एक जैसा होता है। हम जानते हैं स्टूडेंट जी जो होता है वो जेड सेवन टाइप का होता है, ये साइक्लिक होता है, इसमें इस टाइप के एलिमेंट्स होते हैं एडिशन मॉडुलो जेड सेवन, और यहाँ पे zero one two three four five six इसके ऑर्डर ऑफ एलिमेंट जो होते हैं। जब भी प्राइम ऑर्डर का uh, कोई भी ग्रुप बनता है तो उसके आइडेंटिटी के अलावा बाकी सभी एलिमेंट का जो ऑर्डर होता है वो क्या होता है, सेवन होता है, और उसका हर एलिमेंट जो होता है वो क्या होता है, जनरेटर होता है उसका, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। सो सुन यहाँ पे इसका जो जनरेटर होते हैं वो सिक्स होते हैं। So G has a two sub group, यहाँ पे दो सब ग्रुप होंगे, एक तो आइडेंटिटी होगा और एक जेड सेवन खुद होगा, right. And G has no proper normal sub group, क्योंकि ये जो दो सब ग्रुप होते हैं ये दोनों के दोनों नॉर्मल होते हैं, इनके अलावा कोई प्रॉपर सब ग्रुप होता ही नहीं है, तो भैया नॉर्मल नहीं होगा, और नॉर्मल नहीं होगा तो वो हमारे पास क्या होता है, सिंपल ग्रुप होता है, राइट। इसलिए ये जो जी होता है ये हमेशा साइक्लिक है और अबिलियन है प्राइम ऑर्डर का, तो इसका जो सेंटर होगा वो पूरा का पूरा जी के बराबर हो जाएगा। कोई भी ग्रुप अगर हमारे पास अबिलियन है तो पूरा का पूरा ग्रुप उसके सेंटर में चला जाता है, तो वो सेंटर के बराबर हो जाएगा, राइट।
इसका जो ऑटोमॉर्फिज्म होगा वो you seven के बराबर होगा। इसकी जो क्लास इक्वेशन होती है, चूंकि ये अबिलियन ग्रुप है तो इसकी क्लास इक्वेशन यहाँ पे क्या हो जाएगी, one plus one plus one करके हम लिख सकते हैं, राइट। कोई भी ग्रुप अगर हमारे पास अबिलियन है तो उसकी क्लास इक्वेशन में हर एलिमेंट क्या होगा, one plus one plus one type का होगा, मतलब एक ही क्लास में जाएगा, उसके सेंटर में जाएगा, इसलिए one plus one plus one हो जाएगा, राइट। सो इस तरह से इसको हम समझ सकते हैं। So student thank you so much for watching me. और लास्ट में मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट इससे पहले मैंने आपको वन से लेकर फाइव ऑर्डर के बारे में समझाया था, वो पूरा का पूरा यहाँ बता रखा, आप देख सकते हैं। स्टूडेंट ये मेरा Group Theory की प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने ग्रुप पे और भी सारे और भी बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। और स्टूडेंट मैं आपको सामने नेक्स्ट वीडियो लेके आने वाला हूं ऑर्डर ऑफ एट के बारे में कि ऑर्डर ऑफ एट का जो ग्रुप होता है उसका बिहेवियर किस टाइप का होता है, क्योंकि ऑर्डर ऑफ एट में हमारे पास पांच टाइप के ग्रुप्स होते हैं तो वो थोड़ा बड़ा है, तो इसके लिए मुझे पूरा एक ही समझाना पड़ेगा। तो स्टूडेंट बने रहिए मेरे साथ ऐसे वीडियोस के लिए और प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि आपको मेरा कंटेंट कैसा लग रहा है, क्योंकि ये एक नया तरीके से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्योंकि अगर आपको ये पता है कि एक से लेकर बीस तक के ग्रुप का बिहेवियर आपको पता है तो आप कोई भी काउंटर एग्जांपल ले सकते हैं, किसी भी चीज को आप समझ सकते हैं, right. So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। इस लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं। धन्यवाद आप सभी का।